अभी के अभी अगर आप एक्टिव करते हो छः सौ रुपये आपको साइन अप पे मिल जाएगा, ठीक है। तो ये देख सकते हो आप, हमको जो है यहाँ पे मिल चुका है, कॉन्ग्रेचुलेशंस 5000 हमको क्रेडिट मिल चुका है। Amazon Pay Later सक्सेसफुल हो चुका है, ऑटो रिपेमेंट्स सेटअप सक्सेसफुल। बोले गाइस 2023 का आधा खत्म हो चुका है। अभी के टाइम में एक भाई मेरे पास आता है और और मेरे को बोलता है कि भैया मेरे को अप्लाई कर दो Amazon Pay Later. तो इस वाले वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा कैसे आप Amazon Pay Later को 2023 में अभी के टाइम में एक्टिव कर सकते हो और डेफिनेटली आपको मिल जाएगा। भाई Amazon Pay Later का बहुत सारे फायदे हैं। देखो सबसे पहले तो अगर आपके पास सिबिल नहीं है, बहुत कम है, आई मीन 500 से ऊपर है ना, तो भी आपको मिल जाता है, जहां पे आपको 60 अप टू 60,000 का जो है क्रेडिट लिमिट मिल जाता है, जिसको आप अप टू 30 डेज के अंदर बिल्कुल फ्री में यूज़ कर सकते हो, कोई भी चार्जेस देना नहीं पड़ेगा। ऊपर से आपका जो क्रेडिट स्कोर है इसे भी ये बहुत ही अच्छी तरह से बिल्ड करता है। लेकिन इसका ना यूज़ करने का थोड़ा सा प्रोसेस अलग है, उसके ऊपर मैं बहुत सारे वीडियोस बना चुका हूँ ऑलरेडी, ठीक है। आपको देखना है हमारे चैनल पे देखो, और कोई भी रिगार्डिंग कुछ भी क्वेरीज हो ना, आप मेरे को सीधा Instagram पे मैसेज करो, मैं आपका सारे आंसर दे दूंगा, ठीक है। पिछले कुछ दिनों से जो है ना बहुत सारे कमेंट्स आ रहे हैं कि Amazon Pay Later में मेरा जो बैंक ऑप्शन है वो नहीं शो कर रहा, तो अब 2 से 3 दिनों में एक वीडियो आएगा जिसमें जो है अगर आपका बैंक का ऑप्शन नहीं है तो आपको क्या करनी है उसके ऊपर ये वीडियो होने वाला है, ठीक है। तो चलो आज ना मैं Amazon Pay Later को अप्लाई करके दिखाऊंगा। तो चलो देखते हैं without wasting time, let's get jump into the video.
यहाँ पे आप मेरा मोबाइल का स्क्रीन देख सकते हो। यहाँ पे देखो मेरा Amazon Pay Balance जो है ना सेटअप्ड नहीं है, ठीक है, फिर भी दो रुपए है बट सेटअप्ड नहीं है। यहाँ पे देखो Amazon पे यूपीआई को ये सेट करने के लिए बोल रहा है, ठीक है। तो आप Amazon पे यूपीआई को सेट कर सकते हो। यहाँ पे
अगर आपके पास अभी भी Amazon नहीं है ना तो साइन अप कर लो, Amazon का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जल्दी जाओ, ठीक है। यूपीआई जब भी आप सेटअप कर लोगे ना उसके बाद आपके सामने यहाँ पे ही साइड में आ जाएगा Amazon Pay Later का ऑप्शन, यहाँ पे साइड में मिल जाएगा। अगर आपको नहीं मिल रहा है, ठीक है, फिर भी नहीं मिल रहा है ना, तो Amazon पे ICICI bank credit card का ऑप्शन है ना, तो उस पर अप्लाई, मतलब उस पर क्लिक करके आप ना अप्लाई करने की कोशिश करो, ठीक है।
आप यहाँ पे देख सकते हो इनके केस में यहाँ पे देखो Amazon पे ICICI bank credit card तो इनको मिला नहीं है। We are an invitation only card,
we keep updating this list, so please check after some time. Meanwhile you can get instant credit up to 60,000 with Amazon Pay Later, click here, ठीक है। तो जब मैंने Amazon पे ICICI bank का क्रेडिट कार्ड अप्लाई करने गया ना, तो ये वाला पेज मेरे सामने खुला, ठीक है। ये वाला पेज आपके सामने खुलेगा अगर आपके सामने Amazon Pay Later का ऑप्शन नहीं मिल रहा है तो, ठीक है। तो यहाँ पे Amazon पे ICICI bank credit card को आपको मतलब क्लिक करना है, या फिर बगल में आपका Amazon पे यूपीआई का मतलब जो ऑप्शन है वो मिलेगा, तो उस पर क्लिक करके आप अप्लाई करो, ठीक है। तो यहाँ पे देखो क्लिक क्लिक here पे मैं सिंपल सा क्लिक कर दूंगा। क्लिक करने के बाद ये वाला इंटरफेस आपके सामने आएगा, देख सकते हो Amazon पे
Amazon Pay Later यहाँ पे लिखा आ गया चेक एलिजिबिलिटी, ठीक है। तो यहाँ पे अभी जो है ना आपको आपका एलिजिबिलिटी यहाँ पे चेक करना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पे भी जैसा मैंने आपको पहले ही बताया है कि 500 का आपका होगा तो भी आपको मिल जाएगा क्या सिविल स्कोर। तो सिविल स्कोर थोड़ा बहुत होना चाहिए, 500 के ऊपर ही होना चाहिए, उससे नीचे होगा तो नहीं होगा, ठीक है। तो चेक your eligibility पे सिंपल से आपको क्लिक करना है। अब क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हो सारा कुछ आपको फिल करना होता है, जैसे आपका फर्स्ट नेम हो गया, लास्ट नेम हो गया, आपका मोबाइल नंबर ऑटोमेटिकली शो कर देगा। उसके नीचे आपको ईमेल डालना है। देखो जो भी मोबाइल नंबर यहाँ पे मतलब आपके Amazon से लिंक्ड है वो आपको डालनी है। उसके बाद आपका ईमेल भी यहाँ पे शो करेगा। उसके नीचे आप देख सकते हो अपना परमानेंट अकाउंट, मतलब आपका जो पैन कार्ड है ना, तो पैन कार्ड आपको डालनी है, पैन कार्ड नंबर डालनी है। उसके नीचे आपको अपना डेट ऑफ बर्थ भी चूज़ करना है और उसके नीचे जो है आपको टर्म्स एंड कंडीशंस का एक बॉक्स मिलेगा, तो उसको सिंपल सा आपको एग्री करना, फिर जो है आपको सबमिट कर देना है, ठीक है। तो सबमिट करने के बाद आपके सेम मोबाइल नंबर पे जो भी आपका मोबाइल नंबर लिंक्ड है ना Amazon से, उस पर एक मतलब ओटीपी आएगा, ओटीपी का आपको डालनी है। डालने के बाद आपको नीचे सबमिट दिख रहा है ना, तो सबमिट पे आपको सिंपल सा क्लिक करना है। इसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हो इनका जो सिबिल है ना बहुत ज़्यादा हाई है। आपको इतना सिबिल की ज़रूरत नहीं है, बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, ठीक है। अगर आपके पास इतना सिबिल नहीं है तो भी आपको मिल जाएगा भाई, इनका सिबिल बहुत ज़्यादा है, ठीक है। 767 इनका सिबिल है, देख सकते हो 767, जो कि बहुत ही अच्छा सिबिल है, जिसमें आपको क्रेडिट कार्ड भी मिल सकता है, ठीक है। तो इस तरीके से इनको तो मिल ही जाएगा। अगर आपका इससे भी कम है ना तो भी आपको मिल जाएगा।
तो यहाँ पे देख सकते हो आपको ये ऑप्शन मिलेगा, ठीक है। अगर आप एलिजिबल हो, यहाँ पे आप आपका आता है, मतलब आपका सिबिल थोड़ा सा ज़्यादा आता है, तो यहाँ सिंपल सा ना आपको ये शो हो जाएगा, congrats you are apply for instant credit from Amazon Pay Later, ठीक है। नीचे देख सकते हो आपको कंटिन्यू लिखा है छोटा करके, तो यहाँ पे ना सिंपल सा आपको क्लिक कर देना है। अब उस पर क्लिक करने के बाद सीधा आपको यहाँ पे लेके आ जाएगा। यहाँ आप देख सकते हो सीधा बाय now पे लेटर यहाँ पे है, और यहाँ देखो 60 सेकेंड में आप साइन अप कर लोगे, और यहाँ पे आपको वेलकम बोनस 6000 मतलब सिक्स हंड्रेड रुपीज़ मिलेगा। देखो welcome rewards और सिक्स हंड्रेड रुपीज़ एक्टिव नाउ. तो अभी के अभी अगर आप एक्टिव करते हो छः सौ रुपये आपको साइन अप पे मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे साइन अप इन 60 सेकंड लिखा हुआ है, तो उस पर सिंपल सा आपको ना क्लिक कर देना है। अब उस पर क्लिक करने के बाद ये वाला यहाँ पे इंटरफेस आएगा। यहाँ देख सकते हो आपको बहुत सारे ऑप्शन है, enter details, verify identity, accept, उसके बाद जो है सेटअप ऑटो रीपेमेंट, ठीक है। ये सारा ऑप्शन आपको, चार ऑप्शन आपको जो है करनी है। यहाँ पे सबसे पहले अपना परमानेंट एड्रेस डालो, ठीक है। ऊपर ही आप देख सकते हो यहाँ पे मैंने अपना परमानेंट एड्रेस डाल दिया, और ये जो चार स्टेप है इसको आपको पूरा करना है। उसके साइड में यहाँ पे देखो अपना डेट ऑफ बर्थ डालो, अपना ये डालने के बाद उसके बाद इसको चेक करो, फिर जो है एग्री एंड कंटिन्यू पे क्लिक कर दो। एग्री एंड कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद यहाँ देखो वेरीफाइंग डिटेल, तो आपका जो पैन कार्ड आपने डाला उसको वेरीफाई कर रहा है, देख सकते हो वेरीफाई भी हो चुका है। इवालुएटिंग प्रोफाइल, तो प्रोफाइल इवेलुएशन कर रहा है अभी, तो ये सारा कुछ ना देख सकते हो ऑटोमेटिकली होगा। अभी जो है एक्सियो का यहाँ पे शो कर रहा है, करूर वैश्य जो होता है ना उसका यहाँ पे शो कर रहा है, तो ये मेरे को अलाउ कर दिया गया है। अब देख सकते हो यहाँ पे केवाईसी जो प्रेफरेंस है वो आपका ओटीपी।
बेस्ड रहेगा, ठीक है। उसके लिए यहाँ पे आपको आधार नंबर पुट करना है। तो यहाँ पे सिंपल सा मैं अपना आधार नंबर जिनका भी अप्लाई कर रहा हूँ उनका आधार नंबर सिंपल सा यहाँ पे पुट करूँगा।
उस वाले आधार से जो भी मोबाइल नंबर लिंक्ड है ना उस पर एक ओटीपी आएगा। जैसे कि आपको पता है केवाईसी कैसे होता है, तो उस पर ओटीपी आने के बाद वो वाला ओटीपी आपको नीचे वेरीफाई ओटीपी लिखा हुआ है ना, तो उस पर सिंपल सा आपको क्लिक करना, मतलब उस पर आपको डाल देनी है ओटीपी, ठीक है।
तो ये देख सकते हो आप, हमको जो है यहाँ पे मिल चुका है कॉन्ग्रेचुलेशंस 5000 हमको क्रेडिट मिल चुका है Amazon Pay Later. मतलब अप्लाई करते ही हमको ये मिल जाएगा। बहुत ही बढ़िया जो है हमको मतलब थोड़ा सा भी टाइम हमको वेट नहीं करना पड़ा। अब जो है यहाँ पे टर्म्स एंड कंडीशन का बॉक्स है, इसको आपको यहाँ पे चेक करना है और एग्री एंड कंटिन्यू पे सिंपल सा आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। हमको 5000 मिल चुका है, एक स्टेप दो स्टेप हो चुका है, तीसरा स्टेप भी यहाँ पे हो जाएगा। यहाँ पे क्लिक करने के बाद एग्री एंड कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद उसके बाद यहाँ पे देखो सेटअप ऑटो रीपेमेंट का ऑप्शन ही बचेगा, ठीक है। तो यहाँ पे हम
एग्री एंड कंटिन्यू पे क्लिक कर देते हैं। अब देखो एग्री एंड कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे और भी थोड़ा सा टाइम लेगा, तो टाइम लेने के बाद है ना आपको पूरा का पूरा जो पेज है ना उसको आपको कैंसिल कर देनी है, ठीक है। कैंसिल करने के बाद आपको फिर से Amazon ओपन करना है। फिर से जो है Amazon को ओपन कर लिया है और सीधा हम जाएंगे अमेज़ोन पे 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 वाले सेक्शन में। अमेज़ोन पे वाले सेक्शन में आ चुका हूँ। अब देखो Amazon Pay Balance के बगल में आपको Amazon Pay Later का ऑप्शन मिलेगा, जहाँ पे 5000 लिखा हुआ है। ये देख सकते हो Amazon Pay Later यहाँ पे शो कर रहा है, buy more with pay later credit.
अब सेट ऑटो रीपेमेंट पे आपको क्लिक मतलब क्लिक कर देना है, ठीक है, क्योंकि ऑटो रीपेमेंट सेट किए बगैर आप कुछ भी पैसे का इस्तेमाल नहीं कर सकते। तो अगर आपका जो लेंडिंग पार्टनर है वो एक्सियो है ना तो बहुत बढ़िया रहेगा, ठीक है। एक्सियो बहुत बढ़िया कंपनी है। अगर आपका जो है I D F C bank, fast bank है तो आपको ना बहुत दिक्कत हो सकती है ऑटो रीपेमेंट सेट करने के लिए। आप देखो ये ऑटो रीपेमेंट सेट करने के लिए आपको चार्जेस लग जाता है। अब बैंक वाले कौन से बैंक कितना लेगा वो मेरे को पता नहीं है। तो अगर आपको जो है मतलब कंफर्टेबल लगता है तो आप एक्टिव कर सकते हो, वन टाइम आपको देना पड़ेगा। अगर आपका लिमिट 5000 मिला है तो आपको 5000 के लिए यहाँ पे ऑटो रीपेमेंट सेट करना पड़ेगा। तो यहाँ पे सिंपल सा जो है सेट ऑटो रीपेमेंट पे क्लिक कर दूंगा।
अब यहाँ पे देखो आपके पास डेबिट कार्ड या फिर नेट बैंकिंग, तो ये दोनों में से कुछ भी एक हो जाए ना तो
हो जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हो नेट बैंकिंग और डेबिट कार्ड, सिंपल सा यहाँ पे इस वाले मतलब ऑप्शन पे ही जो देखो चूज़ रहेगा। तो यहाँ से ना आपको बैंक नेम से आपका बैंक जो है ना वो वाला बैंक आपको यहाँ से चूज़ कर लेने हैं, ठीक है। तो सिंपल सा आपको बैंक चूज़ कर लेने हैं, ऊपर नीचे करके ड्रॉप डाउन मेनू है। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया को चूज़ कर लिया। नीचे आपको मतलब आपको डेबिट कार्ड देनी है या फिर इंटरनेट बैंकिंग देनी है वो चूज़ करनी है। तो मैंने यहाँ पे डेबिट कार्ड देके कंटिन्यू कर दिया है। अब देखो डेबिट कार्ड आ गया, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का डेबिट कार्ड, यहाँ पे डेबिट कार्ड मोड मैंने चूज़ कर लिया। नीचे जो है अपनो मतलब अपना जो अकाउंट नंबर है ना, अकाउंट नंबर आपको डालनी है। उसके साइड में आप देख सकते हो
वेरीफाई का ऑप्शन मिलेगा, तो वेरीफाई पे ऑप्शन पे जो है आपको सिंपल सा उसके बाद क्लिक करना है, ठीक है। यहाँ पे वेरीफाई हो चुका है, नीचे जो है आपका नेम शो करेगा बैंक अकाउंट से जो भी नेम है, ठीक है। नीचे आपको कंटिन्यू का ऑप्शन मिलेगा, कंटिन्यू के ऑप्शन पे मैंने क्लिक कर दिया। अब कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद ये वाला ऑप्शन आपके सामने आएगा। यहाँ पे सारा कुछ जो है आपको कुछ भी वैसे करने नहीं है, खाली यहाँ पे आपको प्रोसीड पे ही क्लिक कर देना है और कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने प्रोसीड पे क्लिक कर दिया, अभी ये चल रहा है देखो।
और Amazon Pay Later auto repayment method has been successfully registered आ चुका है, बट फिर भी अभी भी काम कर रहा है, देख सकते हो सक्सेसफुल हो चुका है, ऑटो रिपेमेंट सेटअप सक्सेसफुल, सब कुछ सक्सेसफुल हो चुका है। और इसके रिगार्डिंग ना आपका कोई भी क्वेरीज हो आप सीधा मेरे को मैसेज करो, सीधा Instagram में मैसेज करो।
जल्दी जल्दी से जाओ और इस तरीके से आप 2023 के मिड रेंज में Amazon Pay Later को एक्टिव कर सकते हो। आई होप आपको सब कुछ समझ आ गया होगा। संडे लाइव को ज़रूर से जुड़ना, बहुत सारे Amazon फ्लिपकार्ट गिफ्ट वाउचर आपको गिव अवे में मिलेगा। थैंक यू वेरी मच। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।